हे गाइस, स्वागत है आपका Mamta fashion studio में। तो आज मैं जो blouse की कटिंग और stitching आपको बताने वाली हूँ ये बहुत ही ट्रेंड में है। आगे से ये हल्की सी जैकेट शेप में होगा और बाकी ये प्रॉपर नॉर्मल blouse जैसा होगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो मैंने ये अस्तर वाला कपड़ा बिछाया हुआ है, डबल कपड़ा है ये, और ओपन साइड मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है। और मैं जो ये निशान लगा रही हूँ ये हमारी हुक आई की पट्टी का एक्स्ट्रा कपड़ा है। तो ऊपर से जो हम कंधों का निशान लगाएंगे वो मैं सेवन इंचेस पे लूँगी, क्योंकि हम जो पीछे से जो नेक है वो थोड़ा सा छोटा रखेंगे, उसके लिए सेवन इंचेस का मैंने ये लगा लिया है। और सेवन इंचेस पे ही मुझे इसके Arm hole लगाने हैं। तो लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। आप अगर पीछे से डीप नेक रखते हैं तो आप कंधे कम कर सकते हैं। ऊपर से हाफ इंचेस पर निशान लगाऊंगी कंधे गिराने के लिए हल्का सा। ये देखिए, ये एकदम परफेक्ट शेप आएगी। ये देखिए शोल्डर की हमारी। अब हम blouse की लेंथ लगा लेंगे। तो blouse की जो लेंथ है गाइस वो मुझे फोर्टीन इंचेस रखनी है और मैं दो इंचेस का मार्जिन लूँगी, तो मैं सोलह इंचेस पर blouse की लेंथ लगा लूँगी। ये देखिए इस तरीके से। और मैं एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी यहाँ से। ये हमारे blouse की लेंथ है प्रॉपर। तो अब मैं chest का निशान लगा लूँगी। तो chest जो है वो हमारा नाइन है, chest का फोर्थ पार्ट, नीचे से waist जो है वो हमारी एट है। और साथ ही डेढ़ डेढ़ इंचेस का मार्जिन भी लगा लेंगे हम और लाइंस को मिला देंगे। ये देखिए, तो ये हमारा नॉर्मल blouse का निशान लग गया है। हम इसमें Arm hole का निशान लगा लेंगे। तो मैंने ये गोलाई दे दी है और क्योंकि हमारे इसके शोल्डर बड़े हुए हैं, बड़े हैं, तो मैंने इसमें डीप डीप कटिंग भी कर दी है। डीप cutting का भी निशान लगा दिया है। तो मैंने अब इसमें नेक का निशान लगा रही हूँ। तो नेक की जो लेंथ है वो हम सिक्स इंचेस रखेंगे और जो चौड़ाई है वो ढाई इंचेस जो कि होती है नॉर्मल नेक की। राउंड नेक शेप मैंने लगाया हुआ है। अब हम तीरे का निशान लगाएंगे। तो हुकाई की तरफ से हम फोर इंचेस पे निशान लगा लेंगे तीरे का, और सेंटर में से हम थ्री इंचेस पे लगाएंगे और फिटिंग वाली साइड से भी हम थ्री इंचेस पे लगाएंगे इस तरीके से, और इसको गोलाई दे देंगे। ये देखिए इस तरीके से। नॉर्मल हमें जैसे तीरा वाला blouse होता है बिल्कुल वैसे ही निशान लगाना है। अब शोल्डर से हम chest पॉइंट लगाएंगे। तो मैंने नाइन इंचेस पे chest पॉइंट लगाया है और हुक्काई वाली पट्टी की तरफ से फोर इंचेस पे लगाया हुआ है। तो हुक्काई की पट्टी की तरफ से जो हम निशान लगाएंगे वो हम देख लेंगे कि सेंटर में हम निशान लगाएंगे एकदम डेढ़ इंचेस की दूरी पे। ये मैंने सेंटर से निशान लगा दिया है और ये हम chest पॉइंट से वन इंचेस की दूरी पे रखेंगे और इसकी जो निशान की चौड़ाई होगी वो तकरीबन डेढ़ इंचेस होगी। ये देखिए, अब जो फिटिंग वाले साइड का निशान है वो मैंने साढ़े पाँच इंचेस पे रखा हुआ है और chest पॉइंट से वो दो इंचेस पे होगा हमारा इस तरीके से। और जो लास्ट वाला निशान है वो हमारा Arm hole में जाता है सीधे दो इंचेस की दूरी पर डेढ़ इंचेस से।
ये देखिए, तो मैंने ये पूरा निशान लगा लिया। हम नीचे से कोटी का निशान लगाएंगे। तो कोटी का निशान लगाने के लिए मैं डेढ़ इंच पे रखूँगी। अपनी हुक्काई की पट्टी से आगे हमें डेढ़ इंच पे नापना है और जो निशान लगेगा हमारा उस निशान को हमें दो इंचेस लंबाई देनी है इस तरीके से। अब इसको शेप दे देंगे हम कोटी वाली। ये देखिए, इस तरीके से जैकेट वाली शेप दे देंगे यहाँ से। तो मैंने ये निशान लगा लिया है। आप चाहें तो स्केल की हेल्प से एकदम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लें इस तरीके से। दूसरी जो लाइन होगी वो हमें फिटिंग में ऐड करनी है, जॉइंट करनी है। ये देखिए, मार्जिन में जॉइंट नहीं करनी है, फिटिंग में जॉइंट करनी है इस तरीके से। तो निशान हमारा पूरा लग गया। अब एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे तो ऊपर से हाफ इंचेस लेंगे हम और नीचे से डेढ़ इंचेस लेंगे कमर की तरफ से। इसको मिला देंगे और इसकी कर लेंगे हम कटिंग। तो ये जो हमारा निशान लगाने था हमने वो हमारा पूरा लग चुका है। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ये देखिए, front पार्ट की हमारी कटिंग हो गई है। अब इसके बैक पार्ट की कटिंग और मैं आपको करके दिखा दूँगी। ये देखिए, और इसके बैक पार्ट की गाइस आपको वीडियो चाहिए तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो नीचे का ये मैंने तीरा भी कट कर दी, वो पट्टी भी कट कर दी है बेल्ट वाली। बैक पार्ट के लिए मैंने ये कपड़ा फोल्ड किया हुआ है और ऊपर से जो बैक पार्ट का मेजरमेंट होगा वो सेम होगा। तो मैं इस पर ही निशान रख के निशान लगा देती हूँ ऊपर का। ये देखिए, अब उसके बाद front पार्ट में जो मैंने ये एक्स्ट्रा डीप कटिंग की हुई थी, अब मैं इसकी कटिंग कर दूँगी इस तरीके से। तो अब बैक पार्ट में मैं blouse की लेंथ ले लूँगी। तो blouse की लेंथ जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फोर्टीन इंचेस है, तो मैं दो इंचेस का मार्जिन लूँगी इसमें भी। तो सिक्सटीन इंचेस पे मैंने निशान लगा लिया है। ये देखिए, तो निशान मेरा लग गया है गाइज़। अब जो है मैं इसमें फ़िटिंग लगा लूँगी। तो फिटिंग भी नाइन इंचेस पे लगानी है हमें और नीचे से एट इंचेस पे लगानी है, बट मैंने नाइन ही लिया हुआ है क्योंकि हमें यहाँ तीरे वो टक्स भी लगाने हैं और डेढ़ इंचेस का मैंने मार्जिन लिया है। ये देखिए, तो अब मैं टक्स का निशान लगा लूँगी। उससे पहले मैं इसमें कटिंग कर ले रही हूँ एक्स्ट्रा कपड़े की। ये हमारे बैक पार्ट की कटिंग हो गई है। ये देखिए, अब इसमें मैं टक्स जो लगाऊंगी फोर इंचेस की दूरी पे होगा और इस टक्स की जो लेंथ होगी वो भी हमारी फोर इंचेस ही होगी, क्योंकि इसका जो पीछे का नेक होगा वो थोड़ा सा डीप होगा सेंटर में से। तो निशान मेरा ये लग गया है बैक पार्ट का भी गाइस। ये देखिए, तो बैक पार्ट का और front पार्ट का दोनों का हमारा निशान लग गया है। अब हम इस पर जो हमारा मेन फैब्रिक होगा blouse का उसको कट कर लेंगे इसके अकॉर्डिंग। ये देखिए, और सिलाई शुरू करेंगे। तो ये हमारी कटिंग हो गई है। अब मैंने जो ये हमारा आगे का पार्ट था उस पर मैंने कपड़ा रख लिया है अपने blouse का। हम तो पहले हम कपड़े को अटैच कर लेंगे इससे। आप चाहें तो ऑल पिंस की हेल्प ले सकते हैं या आप सुई की हेल्प से भी कच्चा कर सकते हैं इसको।
ये देखिए, मैंने मशीन से ही कर दिया है और इसके जो एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसकी कटिंग कर लें आप। तो मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन की भी कटिंग कर लिया। अब हम इसकी प्लेट्स बना लेंगे। तो सबसे छोटी वाली जो प्लेट होती है वो हमारी हाफ़ इंच से भी कम की होती है। नीचे वाली प्लेट्स जो हमारी वो डेढ़ इंच तक की होती है। ये देखिए, जैसे जैसे हमने निशान लगाया हुआ है बिल्कुल वैसे वैसे ही हम इसको सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, सारी प्लेट्स में हमारा हाफ हाफ इंचेस जाएगा, बस जो हमारी नीचे की प्लेट होगी उसमें हमारा तकरीबन डेढ़ इंच तक कपड़ा चला जाता है। ये देखिए, ये पफ हमारा बन के रेडी हो गया है। अब हम इसके नीचे का पार्ट रेडी करेंगे। तो गाइस, नीचे का जो पार्ट था उसको हम मैंने थोड़ा सा हैवी करने के लिए कपड़े को मैंने उस पर फ्यूज़ पेपर लगाया हुआ है। आप चाहें तो लगाएं या फिर आप स्किप भी कर सकते हैं। फ्यूज़ पेपर लगाने से ये होगा कि उसकी शेप जो है बिल्कुल जैकेट जैसी आएगी, बहुत ही ब्यूटीफुल प्रिटी लगेगा। ये देखिए, थोड़ा हार्ड हो जाएगा कपड़ा उससे, इसलिए हम फ्यूज़ पेपर का यूज़ करते हैं। तो मैंने ये लगा लिया है। अब इसको हम फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से और इसके अंदर ये जो कर लेंगे ताकि ये जो हमारी सिलाई है वो तुरपाई का झंझट ना रहे वहाँ पे, ना ही हमारा कोई टाँका दिखे, एकदम फिनिशिंग में शेप आएगी। ये देखिए गाइस, मैंने कपड़ा जो है एक्स्ट्रा कट किया हुआ था अस्तर से ताकि हम उसकी बाद में कटिंग कर सकें, बिकॉज़ कम पड़ जाता है तो ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। ये देखिए, मैंने अब एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर दी। अब छोटे छोटे से नोचेस लगा लेंगे, इसमें कट लगा लेंगे ताकि ये अच्छे से फिनिशिंग में फ़ोल्ड हो जाए। अब हम इसको फ़ोल्ड कर लेंगे नॉर्मली जैसे हम फ़ोल्ड करते हैं। ये देखिए, तो मैंने इसको फ़ोल्ड कर लिया है और ये जो हमने शेप दी हुई थी ये शेप भी हमारी परफेक्टली निकल के आ गई है। ये देखिए, आप चाहें तो ये शेप निकालने के बाद इस पर आयरन कर लेंगे और भी बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग में बन के आएगा। ये देखिए, ये मैंने सिलाई कर ली है, नीचे पक्का कर लिया है पूरा, ये एकदम शेप आ गई है। ये देखिएगा, ये सब देख सकते हैं। ये देखिए, एकदम परफेक्ट शेप आई हुई है हमारे blouse की। तो आगे वाले ऐसे ही आप दोनों पार्ट रेडी कर ले। तो गाइज़, मैंने नेक की कटिंग तो कर ली है, तो अब मैं इसमें हल्की सी सिलाई लगा देती हूँ ताकि जो कपड़ा है हमारा आगे पीछे ना हो। और आप नॉर्मल तरीके से जैसे नेक बनाते हैं आगे के, वैसे ही आप इनको बना के रेडी कर लें। ये देखिए, अब मैं हुकाई की पट्टी बनाऊंगी। ये देखिए, तो शेप एकदम परफेक्ट आई हुई है। तो सबसे पहले मैं हुक वाली पट्टी रेडी कर लेती हूँ। तो आपको जिस साइड से हुक वाली पट्टी होगी आप उस साइड से रेडी कर लें। ये देखिए इस तरीके से। तो ये जो हुक की जो पट्टी है गाइस, इसकी जो चौड़ाई है वो दो इंचेस है।
ये देखिए, आप जैसे हुकाई की पट्टी अटैच करते हैं आप वैसे ही अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, तो ये पट्टी मैंने अटैच कर ली है। अब इसको फोल्ड कर लूँगी मैं। और जो हमारी शेप है जैकेट की, हम उसी शेप में इसको फोल्ड करेंगे ताकि जो कपड़ा है वो एक्स्ट्रा ना दिखे बिल्कुल भी। ये देखिए, एकदम शेप में फोल्ड हो जाएगी, इसमें कोई भी बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप चाहें तो इस पर पक्की सिलाई लगा लें या फिर आप इस पर तुरपाई भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये देखिए, इस तरीके से मैं इसे फोल्ड कर ले रही हूँ शेप में ही एकदम, और इस पर उसके बाद मैं सिलाई लगा लूँगी। ये देखिए गाइस, मैंने ये एक अच्छी सिलाई लगाई है क्योंकि मैं इस पर तुरपाई करूँगी। ये देखिए, एकदम परफेक्ट बना है, बिल्कुल भी शेप नहीं बिगड़ा है हमारे blouse का। तो अब मैं आई वाली पट्टी रेडी कर लेती हूँ। तो एक्स्ट्रा कपड़े की मैं कटिंग कर लूँगी। और आई वाला पोर्शन के लिए मैंने ये पट्टी रेडी की हुई है जिसमें मैंने अस्तर के साथ कपड़ा भी लिया हुआ है। तो इस पट्टी की जो चौड़ाई है गाइस वो फोर इंचेस है। मैंने अस्तर पेस्ट कर लिया है आई में, आई की पट्टी में। इसको हम उल्टी तरफ से रखते हैं। ये देखिए, blouse मैंने उल्टी तरफ रखा हुआ है और आई की पट्टी अटैच कर दी है इस तरीके से। अब इसको फोल्ड करके हम आगे की तरफ कर लेंगे। ये देखिए, तो इसको भी हम एग्जैक्ट शेप में कर लेंगे ताकि हमारा एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो ना दिखे, शेप हमारी बिल्कुल भी ख़राब ना हो जैकेट की। तो इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर दें आप, वरना मोटा मोटा हो जाएगा वो। बिल्कुल उतना ही कपड़ा रखें जितने की ज़रूरत हो। तो इसको भी मैंने फोल्ड कर लिया है, ये देखिए इस तरीके से। और अब मैं इसमें सिलाई लगा लूँगी। ये देखिए, तो गाइस आई वाली पट्टी और हुक वाली पट्टी दोनों पट्टियाँ रेडी हो गई हैं। उसके बाद आप इसका नेक बना लें। तो कुल मिला के जो हमारा आगे का पार्ट है वो पूरा रेडी हो चुका है। अब मैंने गाइस ये पेस्टिंग ली हुई है जिसकी चौड़ाई तीन इंच है और लंबाई चार इंच है। इसको हम फोल्ड कर लेंगे, डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। और इसमें मैं निशान लगाऊंगी। ये देखिए, तो वन इंचेस इसकी चौड़ाई रखेंगे हम और लंबाई मैं इसकी डेढ़ इंचेस रखूँगी। और दोनों निशानों को हम मिला देंगे, स्केल की हेल्प से आप मिला दें। ये देखिए इस तरीके से हल्का सा मार्जिन ले लें। कटिंग कर लूँगी मैं इसको और इसको कपड़े पे पेस्ट कर लूँगी। इससे हम जो आगे वाला पार्ट है उसमें ही डिज़ाइन बनाएंगे एक शोल्डर में। जिस शोल्डर पे आपका साड़ी का पल्लू ना हो उस शोल्डर पे आप बनाएं ये डिज़ाइन। तो कपड़े में मैंने पेस्ट कर लिया। अब नॉर्मल जैसे हम नेक बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही प्रोसेस होता है इसका भी। तो ये मैंने फोल्ड कर लिया है कपड़ा एक्स्ट्रा। ये देखिए इसी तरीके से कर लें आप भी।
कपड़े में मैंने पेस्ट कर लिया है। अब जो हमारा पार्ट होगा जहाँ पे मेरा पल्लू नहीं आएगा, मैं उस पार्ट पे रख लूँगी इसको और इसको अटैच कर लूँगी। तो गाइज़ मैंने ये शोल्डर से वन इंच नीचे अटैच किया हुआ है ताकि ये जो हमारा है ऊपर शोल्डर जो अब हम जॉइंट करेंगे तो उसमें ना आए और इसकी शेप ख़राब ना हो। तो आप भी इसी तरीके से अटैच कर लें। ये देखिए, अब इसकी मैं सेंटर से कटिंग कर दूँगी एक्स्ट्रा कपड़े की इस तरीके से। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से। बिल्कुल कम मार्जिन छोड़ना है हमने, बिल्कुल ज़्यादा मार्जिन नहीं लेना है इसमें। हाफ इंच से भी कम का मार्जिन लें आप। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको कपड़ा ना काट दें कम करने के चक्कर में। ये देखिए, अब इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। आप चाहे तो कोई और शेप भी कर सकते हैं, राउंड शेप कर सकते हैं, वी शेप कर सकते हैं, या आजकल हार्ट भी बनाते हैं बहुत लोग। तो अब मैंने ये डोरियाँ ली हुई हैं, तो इन डोरियों को गाइस अब निशान लगा लें। वन वन इंचज़ की दूरी पर लगाएंगे। ये देखिए, ये मैंने थ्री निशान लगाए हुए हैं। एक निशान हमारा आमने सामने होगा, सारे ही निशान हमारे लगभग आमने सामने होंगे। और डोरियों को लगा लें। आप चाहें तो डोरियाँ हाथ से अटैच कर लें, मैंने सुई से ही पक्का कर दे रही हूँ। ये देखिए, ये डोरी लगा ली मैंने दूसरी भी। आप चाहें तो किसी और शेप में डोरी लगा सकते हैं, या फिर आप डोरी ना लगाकर डायरेक्ट इसमें बीड्स लगाएं, वो भी बहुत प्रिटी लगता है। या फिर आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं, ऐसे ही लेस लगा सकते हैं कॉर्नर में इसके। ये देखिए, इसी तरीके से हम दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेंगे। गाइस, इस blouse की स्लीव्स की और Backneck design की जो वीडियो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अगर आपको सेम blouse बनाना हो तो। साथ ही इसकी फ़ोटोज़ जो हैं वो मैंने Instagram पे पोस्ट की हुई हैं, तो आप वहाँ से भी जाके देख सकते हैं। Instagram facebook के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये देखिए, तो मैंने डोरी अटैच कर दी है। ये देखिए, इस तरीके से बन के आएगा। ये बीट लगाऊंगी मैं इसमें सेंटर में। ऊपर से मैं एक और पक्की सिलाई लगा ले रही हूँ इसमें, ताकि मुझे इसमें तुरपाई ना करनी पड़े। ये देखिए, ये हमारा आगे का जो पार्ट है पूरा रेडी हो चुका है गाइज। इसको अब आप अपने बैक पार्ट में जॉइंट कर लें। एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर ली मैंने। ये देखिए, यहाँ पे मैं बीट लगाऊंगी सेंटर में। तो गाइस, blouse मेरा ये बन के रेडी हो गया है। कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आया तो ज़रूर ट्राई करें इसको। साथ ही मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बगल में जो घंटी है उसको ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो blouse है इसके बाकी के जो पार्ट्स हैं उनकी लिंक अगर आपको चाहिए हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो guys, thanks for watching.
Thank you.